हे गोपाल कृष्ण करू आरती तेरी। हे गोपाल कृष्ण करू आरती तेरी।
हेलो फ्रेंड्स तो मैं फिर से आ गई हूँ एक और नए वीडियो के साथ और आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ Sath nibhaana sathiya season 2 debolina का मेकअप लुक है ये और गोपी बहू का किरदार इन्होंने इसमें निभाया है। तो इन्हीं का मेकअप लुक आज मैं क्रिएट करने वाली हूँ। आशा करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगे। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है लैक्मे का एब्सोल्यूट पोर फिक्स टोनर। तो इसे मैं सबसे पहले लगा लूँगी अपने फेस पे और इसे हमें रगड़ना नहीं है, बस इसे सूखने देना है अपने फेस पे स्प्रे करने के बाद। देन उसके बाद मैं लगा रही हूँ गुड वाइब्स का face serum, skin face glow serum है ये। इसे लगाते ही आपके चेहरे पे एक अच्छा सा ग्लो आता है जो आपको अभी दिखेगा मेरे चेहरे पे। तो इसे मैंने लगा लिया है। तो मेकअप स्टार्ट करने से पहले हमें अपने फेस को ये सब लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इससे केमिकल से मुक्त रहते हैं हमारे फेस। तो उसके बाद मैंने ले लिया है यहाँ पे मॉइस्चराइज़र क्रीम और ये भी मैंने मंगवाया था, पर्पल से मंगवाया था मैंने इसे और ये बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र क्रीम है। तो बस इसे मैं उसके बाद लगा लूँगी अपने फेस पे। मॉइस्चराइज़र क्रीम भी लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है अपने फेस पे और ये इन सबको हमें रगड़ के नहीं लगाना है, बस हल्का हल्का डैप डैप हल्के हाथों हाथों से करते हुए अपने फेस पे लगा लेना है। देन उसके बाद लगा रही हूँ प्राइमर। तो प्राइमर भी लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है मेकअप से पहले, जो मेकअप को बहुत लंबे टाइम तक हमारे फेस पे टिका के रखता है। सो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ एन वाई का प्राइमर। तो प्राइमर को भी मैं अपने फेस पे लगा लूँगी। और अब उसके बाद बारी है फाउंडेशन की। तो यहाँ पे मैंने प्राइमर लगा ली है। तो अब मैं यूज करूँगी फाउंडेशन। तो ये मेरा ऑल इन वन फाउंडेशन है, Fit Maybelline Fit Me foundation और ये मेरा शेड है। आप अपने स्किन के शेड के हिसाब से ले सकते हो। तो बस इसे मैं डॉट डॉट करते हुए अपने फेस पे लगा लूँगी एंड उसके बाद मैं एक स्पॉन्ज की सहायता से अपने फेस पे डैप डैप करते हुए पूरे फेस पे लगा लूँगी। आप चाहे तो इसे हाथों से भी लगा सकते हैं, उंगलियों की सहायता से। तो बस इसे मैं स्पॉन्ज की सहायता से अच्छे तरीके से अपने फेस पे डैप डैप करते हुए हल्के हाथों से लगा लूँगी। तो ये आप लोग देख सकते हो। बस इसी तरीके से हमें लगा लेना है फाउंडेशन।
तो मेरा फेस जो है ऑयली स्किन का है, इसलिए मैंने ऑयल प्रूफ लिया था फाउंडेशन। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ कंसीलर। तो कंसीलर मार्स का है और इसे मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगवाया था। इसमें कंसीलर प्लस कॉन्टोर दोनों ही है, लेकिन मैं सिर्फ कंसीलिंग करूँगी इससे अपने फेस का। तो ये आप लोग देख सकते हो, जहाँ जहाँ मुझे ब्राइट अप दिखाना है वहाँ वहाँ मैं कंसील कर ले रही हूँ। तो ये आप लोग देख सकते हो, कंसीलिंग करने के बाद मैं स्पॉन्ज की सहायता से डैप डैप करते हुए उन्हें अपने स्किन में ऑब्जॉर्ब करवा लूँगी। बस हमें हल्के हाथों से दबाते हुए जहाँ लगाया है वहीं पे स्प्रेड अच्छे से कर देना है, ज़्यादा दूर तक हमें इसे नहीं फैलाना है। तो ये आप लोग देख सकते हो, जहाँ जहाँ मैंने लगाया था उन्हीं जगहों पर मैं अच्छे से डैप डैप करते हुए स्प्रेड कर रही हूँ। Then उसके बाद मैं लगाऊंगी पाउडर, एस क्यू का फेस पाउडर। तो ये आप लोग देख सकते हो, कॉम्पैक्ट पाउडर है ये। तो बस इसे मैं लगा लूँगी पूरे फेस पे, जहाँ जहाँ हमने लगाया था फाउंडेशन वहाँ वहाँ हर जगह पे इसे अच्छे से लगा लेना है। इसे लगाने से हमारा फाउंडेशन जो हमने लगाया है उन जगहों पे क्रीज नहीं पड़ती है, इसलिए हमें पाउडर फेस पैक लगाना, सॉरी पाउडर फेस पाउडर लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो मैं लगा ले रही हूँ। उसके बाद मैं ब्रश से एक्स्ट्रा पाउडर को झाड़ लूँगी। तो ये आप लोग देख सकते हो, मैंने ब्रश की सहायता से एक्स्ट्रा पाउडर को झाड़ लिया है। Then उसके बाद बारी है आईब्रो फिल करने की। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है आईब्रो फिल करने के लिए आईब्रो पाउडर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, तो यहाँ पे तीन कलर है, तीनों में से मैं ये ब्राउन कलर पिक कर रही हूँ। ब्राउन कलर जो है हमारे आईब्रोज़ को एक नेचुरल लुक देता है। तो ये आप लोग देख सकते हो, मैं अपना आईब्रोज़ को फिल कर ले रही हूँ। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। मैं वीडियो देखती हूँ, मेकअप देखती हूँ, सीखती हूँ और साथ ही साथ थोड़ा सा कोशिश करती हूँ कि मुझे देख के शायद आप लोग भी सीख लो। तो यहाँ पे मैं पिक कर रही हूँ, सॉरी मैंने यहाँ आई शैडो पैलेट ले लिया है। Then उसमें से मैंने पिंक कलर का आई शैडो पिक किया है, क्योंकि देवोलीना जी का मेकअप लुक जो है पिंक कलर का है और एकदम नेचुरल लुक उनका दिख रहा था, हल्का सा पिंकिश टाइप का उनका आईज़ दिख रहा था। सो मैंने यहाँ से पिंक कलर पिक कर लिया है। तो ये हल्का पिंक कलर नहीं है, थोड़ा सा डार्क पिंक कलर है और मेरी साड़ी थोड़ी हल्की पिंक कलर है, उनके जैसी साड़ी नहीं मिल रही थी बट उनसे मैच करती हुई थोड़ी सी मिली, तो मैंने सोचा चलो इससे ही कर लिया जाए। उसके बाद पिंक आई शैडो लगाने के बाद मैं लगा रही हूँ वाइट कलर का आई शैडो।
ठीक अपने पलकों के ऊपर ये आप लोग देख सकते हो किस तरीके से मैं लगा रही हूँ। तो बस इसे मैं हल्का हल्का लगा लूँगी। तो जैसा कि मैंने बताया कि उनका आइज़ जो है एकदम नेचुरल पिंकिश टाइप का दिख रहा था। उन्होंने ज़्यादा हैवी मेकअप नहीं कर रखा था, आई मेकअप नहीं कर रखा था उन्होंने हैवी। तो बस उन्हीं के हिसाब से मैं अपना ये लगा रही हूँ। तो मैंने नीचे भी लगा लिया, देन उसके बाद आ, जो पिंक कलर मैंने लगाया ठीक उसके ऊपर भी मैं इसी ब्रश से हल्का सा स्मज कर लूँगी अप एंड डाउन, ताकि ये जो वाइट और पिंक का कॉम्बिनेशन जो है एक दूसरे से मिक्स एंड मैच हो जाए अच्छे से। तो ये आप लोग देख सकते हो। उसके बाद मैं यहाँ पे कर रही हूँ अपने पलकों को कर्ल। तो इसको इस तरीके से करने से आपकी पलकें जो है उठी उठी दिखती हैं, थोड़ी बड़ी दिखती है। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ मस्करा। तो ये आप लोग देख सकते हो ये क्लॉसल का मस्करा है और मैं बहुत सारे अपने मेकअप वीडियो में इसी मस्करा को लगाते हुए आपको दिखी होंगी, क्योंकि ये मेरे पास बहुत दिनों से और काफ़ी अच्छा चल रहा है ये। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने मस्करा भी लगा लिया और अब बारी है आईलाइनर की। तो यहाँ पे मेरे पास पेन आईलाइनर है तो बस इसे मैं लगा ले रही हूँ। इसे ड्रॉ करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है, तो ये आप लोग देख सकते हो। तो बस मैं मस्करा, सॉरी मस्करा <laughs> कह रही हूँ, बस मैं आईलाइनर लगा लूँगी। तो ये आप लोग देख सकते हो। तो मेरा आईलाइनर लगने के बाद काजल की बारी आएगी, लेकिन उन्होंने काजल तो नहीं लगाई थी, तो मैं हल्का सा अपने आ, काजल वाले आइज़ के पास हल्का सा स्मज कर लूँगी। ब्लैक, सॉरी ब्लैक, हाँ ब्लैक कलर का आई शैडो लेके हल्का सा पतला सा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा आईलाइनर लग के कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पे मैं हल्का सा ब्लैक कलर लेके स्मज्ड कर ले रही हूँ अपने आइज़ के पास। मुझे काजल नहीं लगाना है क्योंकि उनके आइज़ में मुझे काजल नहीं दिखा था, सो इसलिए मैंने काजल नहीं लगाया है। तो ये आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास है हाईलाइटर पैलेट। पिछले वीडियो में मैं भूल गई थी इसे क्या कहा जाता है। तो इसमें बहुत सारे कलर थे, ब्राउन कलर था, पिंक कलर है, हाई और हाईलाइटर का जो वाइट सिमरी कलर होता है वो भी है। तो इसमें से मैंने सबसे पहले हल्का ब्राउन कलर लेके कॉन्टोरिंग करने की कोशिश की है, जिससे मेरा फेस जो है थोड़ा पतला दिखे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं नोज़ के पास लगा रही हूँ हल्का सा ब्राउन कलर लेके हाइलाइटर पैलेट के अंदर से ही। तो ये आप लोग देख सकते हो। उसके बाद मैं इसी पैलेट से ले रही हूँ पिंक कलर ब्लश के लिए, तो ये आप लोग देख सकते हो। तो बस इसी में से मैं लेके ब्लश लगा लूँगी।
और उसके बाद बारी है हाइलाइटर की तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ से मैं हाइलाइटर पिक कर रही हूँ और मुझे जहाँ जहाँ लग रहा है कि हाइलाइटिंग की ज़रूरत है, वहाँ वहाँ लगा लूँगी। मीन्स नोज़ पे, लिप के ऊपर, ब्लश जहाँ पे लगाया था ठीक उसके ऊपर हेड पे तो ये आप लोग देख सकते हो मेरा हाइलाइटर भी लग चुका है। अब हाइलाइटर से ही मैंने पिक किया है थोड़ा सा और हाइलाइटर, वो भी आई शैडो वाले ब्रश की सहायता से और आईज़ के इनर कॉर्नर पे लगा ले रही हूँ, ये आप लोग देख सकते हो। इससे आपका आई जो है थोड़ा बड़ा बड़ा दिखता है, ब्राइट अप दिखता है तो अच्छा लगता है। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ लिप बाम। लिप बाम लगाना बहुत ज़रूरी होता है लिपस्टिक लगाने से पहले आपके लिप को मॉइस्चराइज बना के रखता है lip balm. So lip balm मैंने लगा लिया। उसके बाद मैं यहाँ देख रही हूँ कोई हल्का सा पिंक कलर ढूंढ रही हूँ, तो ये एस क्यू का लिपस्टिक है और 450 का आई थिंक मुझे ये कॉम्बो मिला था, पर्पल से मैंने मंगवाया था। तो इसमें से मैंने एक पिंक कलर पिक कर लिया है, सेम उनसे मिलता जुलता। उसके बाद मैंने लगा लिया। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे मेकअप फिक्सर भी स्प्रे कर लिया है। उसे फिक स्प्रे करने के बाद मेरा मेकअप जो है रेडी हो गया है। तो यहाँ आप लोग देख सकते हो। अब मैं लगाऊंगी बिंदी, तो यहाँ पे मैंने बिंदी भी लगा ली। अब बारी है नेकलेस की, तो उनके जैसी तो नहीं बट उनसे मिल मिलती जुलती नेकलेस मेरे पास है, मैंने मंगा के रखा हुआ था, तो बस मैं इसे डाल लूँगी। और इसे मैंने मीशो से मंगवाया था, ये मीशो का है, तो ये आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने नेकलेस इयरिंग्स भी डाल ली है और ये है मेरा फाइनल लुक। आशा करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और साथ ही साथ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोगों को ये मेकअप लुक कैसा लगा। तो मैं फिर मिलती हूँ एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care, love you all.